So hello SoSE learners, कैसे हैं आप सभी? आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि देखो जो आपका ट्रांसफ़र होना है उसके रिगार्डिंग मैं बात करूंगा। इससे पहले मैं एक और वीडियो बना चुका हूं ट्रांसफ़र के ऊपर ही, ठीक है। तो आप बिल्कुल ही ध्यान रखना इसका, मैं वीडियो को पूरी देखना अच्छे से, मैं नहीं बताऊंगा इसमें कुछ भी, आपको मैं बता रहा हूँ, मैं इसमें कुछ नहीं बताऊंगा कि कहीं आप मेरी बातों का आ, कहो कि सर पता नहीं बोल रहे हैं सही है या नहीं है। जो जो देखो टीचर्स ने बोला है मैं आपको वही वीडियो प्ले करके दिखा दूंगा। बस ट्रांसफ़र है ना जो, बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा सब्र बना के रखना है। सबसे पहले तो देखो आपको क्या करना है, अगर आपको स्कूल अलॉट हुआ है दूर तो आपको वहाँ जाना पड़ेगा, ठीक है। घर बैठे ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वहाँ दूर जाना पड़ेगा आपको, मतलब जो भी आपका पंद्रह चौदह किलोमीटर वहाँ जाओ कुछ दिन, ठीक है। फिर वहाँ पर जा कर के आप अपना है ना वहाँ पर लेटर देना, ठीक है, अपनी मतलब बात करना अपने सर से और अपने प्रिंसिपल मैम से या सर से, ठीक है। तो वहाँ पर आपका ट्रांसफ़र होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और ट्रांसफ़र होगा कैसे, किस तरीके से ट्रांसफ़र हुआ है और कैसे होगा वो मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि मैं अभी आप आपके लिए एक वीडियो प्ले करने वाला हूँ। उस वीडियो को देखना जो मैंने खुद ही ऑब्जर्व करी है, मैम ने अपने मुंह से खुद बोला है, तो ध्यान से उसको समझना और अपने अंदर पेशेंस सबसे ज़्यादा बना के रखना है। आपको क्या करना है, पेशेंस सबसे ज़्यादा बना के रखना है, बिल्कुल भी आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। अगर देखो आप परेशान हैं इस चीज़ से कि आप दूर नहीं जा सकते, भाई मैं भी समझता हूँ इस बात को कि मान लीजिए अगर बच्चे का स्कूल करीब करीब पंद्रह किलोमीटर दूर है, अब क्या नाम है, किसी किसी के पास किराया भी नहीं होता है, तो इतना कैसे कर पाएंगे अफोर्ड, है ना। और कई बच्चे ऐसे भी होते हैं मासूम से कि मासूम तो नहीं, खैर आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है कि वो दूर नहीं जा पाते। खैर कई बच्चे ऐसे भी हैं जो आठवीं के हैं, क्योंकि आठवीं के छोटे ही बच्चे होते हैं, ज़्यादा बड़े होते नहीं हैं, उन्हें रोड पार भी नहीं करना आता है, लेकिन इतना दूर कैसे जाएं। देखो वो चीज़ है ना, एक दो दिन आपके पेरेंट्स छोड़ने जाएंगे और बाकी आपको इसका इस चीज़ का भी एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा कि आपको जाना है, ठीक है। तो ध्यान से अपना थोड़ी दिन के लिए जाओ, है ना। मैं इस बात को समझता हूँ कि हाँ स्कूल पास होना चाहिए, थोड़ा इतना ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, लेकिन अभी कुछ दिनों के लिए आप जाओ वहाँ पर, आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा जैसे आप अपने प्रिंसिपल मैम से बात करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर देखो क्या होता है वो आप इस इन वाली मैम की वीडियो में खुद ही सुन लीजिए, ठीक है।
मैं बोल दिया था, हमने dbse को मेल कर दी है ट्रांसफर वाली लिस्ट के बारे में बच्चों की। जैसे ही हमें dbse से फर्दर जो भी ऑर्डर मिलेंगे, हम आपके नाम, स्कूल के ना, बच्चों के नाम उन स्कूल्स में भी मेल कर देंगे, लेकिन अभी तक हमें फर्दर कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं मिली हैं। तो प्लीज़ जैसे ही कोई भी हमें मिलेगी, हम आपको सबसे पहले, हम नहीं चाहेंगे कि आपका बच्चा परेशान हो, दूर से आए या कुछ रहे। बच्चे को मेन मकसद आपको, आपका भी यही है कि बच्चा स्टेम स्कूल में पढ़ रहा है या जो भी है। जैसे ही हमें जानकारी प्राप्त होगी, हम आपकी मेल या आपके डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर शेयर कर देंगे मेल के द्वारा, या आपको फ़ोन से हम सूचना दे देंगे। धन्यवाद।
तो आपने ये सुन लिया होगा कि देखिए मैडम ने क्या बोला है यहाँ पर कि आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा, मैम ने मेल करी है, ठीक है। अब मेल करी है, जो आपकी जो भी अर्जी होगी, मतलब कि जो भी आपने एप्लीकेशन दी होगी उसके हिसाब से जो भी मेल हुई है आपकी, जो भी दूसरे स्कूल पर मेल जाएगी, ठीक है, वो उसकी वेटिंग वेटिंग रहेगी, आपको वेटिंग करनी पड़ेगी जब तक आप इसको स्कूल को कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। अब देखिए जैसे मैम ने इसमें बोल दिया है कि आपकी जो मेल को भेज दिया गया है, जो आपने बोला है, क्योंकि भाई दूर से बहुत बच्चे आते हैं, देखा, तो ये स्कूल के स्कूल के टीचर्स फैसिलिटेटर्स भी समझते हैं कि इस चीज़ को कि भाई जो बच्चा आ रहा है काफ़ी दूर से आ रहा है तो उसको आने में काफ़ी दिक्कतें भी हो रही होंगी, ठीक है। देखो क्या होता है, अगर जो बच्चा दूर से आ रहा है, दूर से आने से फिर दोबारा घर आने में क्या होता है ना, इतना टाइम तो ट्रैवलिंग में ही निकल जाता है, फिर स्टडी का टाइम है ना, बच्चा थक जाता है, तो इस वजह से है ना क्या करना है देखो। और सबसे बढ़िया बात मैं आपको ये बताता हूँ कि जो SoSE के स्कूल है ना, इसमें आपको मिनी ब्रेक भी दिया जाएगा, मतलब कि मिनी ब्रेक इसमें आप जो भी अपना हेल्दी फूड जो भी है आप वो लेके जा सकते हैं अपने स्कूल में और उसको आ, खा सकते हैं आराम से, ठीक है। मिनी ब्रेक में जैसे आपके चने हो गए, संतरे, कोई भी फ्रूट हो गया, बस हेल्दी लेके जाना है आपको, ठीक है। वो आपका करीब आठ से आठ या नौ बजे के बीच में हो जाएगा, क्योंकि भाई देखो बच्चा दूर से आता है, सुबह सुबह ना खा के आए तो फिर क्या है उस चीज़ को खा ले वहाँ बैठ करके, तो इससे आपकी हेल्थ पे भी ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा और आपको एनर्जी बनी रहेगी, ठीक है। और बाकी बात रही ट्रांसफ़र की, आपने मैम की वीडियो देख ही ली होगी कि आपकी जो एप्लीकेशंस होंगी वो मेल कर दी जाएंगी दूसरे स्कूल पर और dbse को कि आपका ट्रांसफ़र किया जाए, ठीक है। आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही है तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और यार लाइक करा करो वीडियो को, देखता हूँ मैं सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो, देख रहे हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। डेली वीडियो डाल रहा हूँ, आपके लिए ही डाल रहा हूँ, ठीक है। आपको सारी नॉलेज दूंगा और मैं जल्दी ही NCERT भी चालू करने वाला हूँ SoSE के चैनल पर और अपना SoSE के एंट्रेंस की तैयारी भी करवाऊँगा, ठीक है। तो इसी बात के लिए आपको बताना था, तो आपने वीडियो देख ही ली होगी मैम की ट्रांसफ़र के बारे में, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, जय हिंद, जय भारत।